हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब लोग? तो जैसे कि आपको पता है कि हमने Lucent gk की सीरीज़ शुरू की हुई थी और उसी को कंटिन्यू करते हुए आज है हमारा लेक्चर नंबर 21। और जो हिस्ट्री का सेक्शन था उसमें हमने पिछले लेक्चर में स्टडी किया था ह्यूमन इवोल्यूशन के बारे में कि कैसे कैसे ह्यूमंस है उनका इवोल्यूशन हुआ है, कैसे कहाँ पे उनका ओरिजिन हुआ था, प्लस उन्होंने कहाँ कहाँ पे कौन सी कंट्रीज़ में माइग्रेट किया, तो उसके बारे में हमने पढ़ा था। तो आज के लेक्चर में हम स्टडी करने वाले हैं Paleolithic एज के बारे में, जिसे ओल्ड stone एज भी कहा जाता है। जैसे कि हिस्ट्री को तीन सेक्शंस में डिवाइड किया गया है, एंशिएंट हिस्ट्री, मेडिवल हिस्ट्री और मॉडर्न हिस्ट्री। तो जो Paleolithic एज या फिर जो old stone age है, ये हमारा एंशिएंट हिस्ट्री का टॉपिक है। तो चलिए स्टडी करते हैं आज का लेक्चर। तो देखिए, जैसे कि आप देख पा रहे हैं लिथिक एज या फिर stone age, इसका जो टाइम पीरियड है वो भी आप देख सकते हैं बीसी से ही है, जो कि 1000 बीसी तक माना जाता है। लेकिन अगर हम इसकी जो एग्जैक्ट बात करें तो वो कुछ स्पेसिफिक नहीं है, बिकॉज जो इनका टाइम पीरियड है वो क्या है, 150 साल ऊपर नीचे होता रहता है। तो अगर हम लिथिक एज की या stone age की एविडेंसेस की बात करें तो वो हमें अर्ली पीरियड ऑफ ह्यूमन से मिलता, मतलब जब ह्यूमंस का ओरिजिन हुआ था तब से ही हमें जितने भी एविडेंसेस मिलते हैं ना, वो क्या है, स्टोन यानी कि पत्थरों के उससे मिलते हैं कि जो ह्यूमंस थे वो किस चीज़ का इस्तेमाल करते थे, शिकार करने के लिए या और भी बहुत सारी चीज़ों के लिए पत्थरों का इस्तेमाल करते थे। इसीलिए इस एज को क्या नाम दिया गया, stone age, क्योंकि जितने भी एविडेंसेस हैं, अब हम अगर पत्थर मिलेंगे तो हम उसी के ऊपर तो नाम रखेंगे ना। तो जितने भी जो इम्प्लीमेंट्स थे, एविडेंसेस थे, वो क्या था, हमें स्टोन के उसमें मिले थे कि कितने साइज़ के स्टोन है, कैसे हैं, किस मटेरियल के बने हुए हैं, लाइम स्टोन के हैं, बेसाल्ट के हैं, किस चीज़ के। तो उनको स्टडी करके इस जो एज का नाम रखा गया था वो था stone age. फिर फर्दर इसको क्या है, तीन पार्ट्स में डिवाइड कर दिया गया, जो कि था Paleolithic, मतलब जो फर्स्ट, जो बहुत सबसे पुरानी जो एज थी ना, पैलियो मतलब पुराना, तो जो सबसे पुरानी एज stone age थी उसको बोला गया पैलो, Paleolithic stone age. फिर जो सेकंड थी यानी कि जो मिडल की थी उसको बोला गया मेसोलिथिक, और जो सबसे न्यू है, जो सबसे बाद में हुई थी, उसको बोला गया नियोलिथिक या फिर न्यू stone age. इसका जो टाइम पीरियड है वो फर्दर दिया गया है। और अगर हम लाइफस्टाइल की बात करें तो जो Paleolithic एज के जो ह्यूमंस होते थे वो बेसिकली सिर्फ हंटर्स और गैदरर थे, यानी कि वो क्या करते थे, सिर्फ शिकार करते थे और जंगलों में जाके जो भी उनको खाने पीने का मिल जाता था वो खाते थे और गुफाओं में रहते थे। और जो इम्प्लीमेंट्स मिले थे वो थे बेसिकली चॉपर था, चॉपिंग था, हैंड एक्स था, ये सब क्या थे, पत्थरों के बने गए थे। इनको मैं आपको पिक्चर की हेल्प से भी दिखाऊंगी कि जो तीनों एजेस के जो था सामान वो किस तरीके से अलग था।
फिर सेकंड अगर, फिर नेक्स्ट अगर हम बात करें मीजोलिथिक के बारे में, तो जो ह्यूमंस थे उनका लाइफस्टाइल हंटर्स और हर्डर्स, यानी कि शिकार तो वो करते थे लेकिन कहीं ना कहीं उन्होंने क्या किया था, कुछ एनिमल्स को पालना भी शुरू कर दिया गया था, इसीलिए उनको हर्डर्स भी बोला गया था। फिर नियोलिथिक की बात करें तो इसमें जितने मोस्टली पीपल थे वो फूड प्रोड्यूसर भी हो गए थे, यानी को यानी कि उन्हें कहीं ना कहीं समझ में आ गया था कि एग्रीकल्चर किस तरीके से करते हैं, प्लस में क्या है कि जो कैसे किसी चीज़ का प्रोडक्शन करते हैं, जैसे कि बीज उगाए प्लस फिर क्या होगा उनको पकाएंगे, फिर उनको जब फसल पक जाएगी उनको हार्वेस्ट करके फिर स्टोर करना, ये सब कुछ कहीं ना कहीं मतलब उन्हें आ गया था। फिर अगर हम मोस्ट इम्पॉर्टेंट स्टार्ट करें, आज का टॉपिक है जो कि Paleolithic, तो उसके बारे में पढ़ते हैं। देखिए Paleolithic जो शब्द है वो क्या है, ग्रीक भाषा से आया है। पैलियो मतलब ओल्ड होता है, पुराना, और लिथिक मतलब स्टोन। तो ये जो पुराने पत्थर की जो एज थी इसको बोला गया है Paleolithic एज, जिसे हम कहते हैं old stone age. In India में अगर हम बात करें इसकी, तो जो जितने भी ये जो Paleolithic एज के जितने भी इम्प्लीमेंट्स ढूंढे थे वो बेसिकली ढूंढे थे रॉबर्ट ब्रूस ने। और इन्होंने क्या किया था, ये एक जियोलॉजिस्ट थे। और जियोलॉजिस्ट किसके थे ये, जब जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, देखिए जियोलॉजिकल जियोलॉजी एक सब्जेक्ट होता है जिसमें क्या है, हम अलग-अलग मिनरल्स की, पत्थर्स की स्टडी करते हैं, तो ये उससे रिलेटेड एक साइंस का सब्जेक्ट है। और उसी में जो भी इन इसमें बहुत ज़्यादा मतलब काम करता है, तो ये सर्वे ऑफ इंडिया बनाया गया है, जैसे कि ज्योग्राफिकल सर्वे ऑफ इंडिया है, जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया है, इसी तरीके से इसी तरीके से जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया बनाया गया था, जिसमें जो रॉबर्ट ब्रूस फुट थे वो क्या था, इनके हेड थे। और उन्होंने क्या किया था, उन्होंने डिस्कवर किए थे बहुत सारे Paleolithic इम्प्लीमेंट्स। तो उन्होंने डिस्कवर की थी एक हैंड एक्स, जो कि कहाँ पे मिली थी, वो मिली थी उन्हें चिंगलपुट डिस्ट्रिक्ट में, जो कि तमिलनाडु के अंदर है, और जगह का नाम था पल्लावरम। और कब डिस्कवर की थी उन्होंने, 1863 में की थी। तो जो रॉबर्ट ब्रूस थे, इसीलिए इनको क्या कहा जाता है, father of pre historic archaeology कहा जाता है। फिर अगर हम बात करें 1982 में, तो अरुण सोनकिया नाम के एक व्यक्ति थे, उन्होंने क्या किया था, उन्होंने पेलियंटोलॉजी डिवीजन के थे, वो जियोलॉजिकल सर्वे में ही होता है, अलग-अलग ब्रांचेज होती है। तो उन्होंने क्या डिस्कवर किया था, उन्होंने एक वुमेन स्कल डिस्कवर की थी। कहाँ से, हथनोरा से डिस्कवर की थी, जो कि फ़िलहाल नर्मदा रिवर वैली के आसपास होशंगाबाद डिस्ट्रिक्ट में है, मध्य प्रदेश की है ये बेसिकली ये जगह। और तो उन्होंने क्या किया था, एक वुमेन स्कल डिस्कवर की थी, यानी कि एक औरत की एक खोपड़ी जो स्कल होती है हेड की, वो उन्होंने डिस्कवर की थी। तो इसको क्या है, एक बहुत इंपॉर्टेंट अचीवमेंट माना गया था। क्यों? क्योंकि बेसिकली एक तो ये जो अरुण सोनकिया थे वो इंडियन थे, और उन्होंने क्या था, एक ह्यूमिनिड फॉसिल को डिस्कवर किया था, यानी कि एक कंकाल जो कि एक ह्यूमन का था। और वो ह्यूमन कब का था? वो बहुत ही मतलब Paleolithic एज में उसे दफनाया गया होगा। तो उसके क्या है, हमें फॉसिल्स मिले थे, जिसकी वजह से हम उन्हें क्या है स्टडी कर सकते हैं कि उन, उस टाइम पे जो लोग थे वो कैसे थे, उनका ब्रेन कितना डेवलप था, कितना नहीं था, शेप, साइज़ एंड और भी बहुत सारी चीज़ें। तो इसीलिए क्या है, ये एक बहुत बहुत बड़ी कामयाबी मानी गई थी। और अरुण सोनकिया के हिसाब से ये जो था ह्यूमन स्कल था, ये क्या था? होमो इरेक्टस का था। अभी हमने ह्यूमन इवोल्यूशन में पढ़ा था ना, जो अलग अलग पीपल थे उनका नाम दिया गया था कि भाई कौन होमो इरेक्टस है, कौन निएंडरथल मैन है, कौन होमो सेपियंस है। आप चाहे तो पुराना लेक्चर देख सकते हैं। तो इसीलिए जो अरुण सोनकिया ने क्या क्लेम किया था कि भाई ये जो पर्सन का हमें स्कल मिला है ये क्या है, होमो इरेक्टस का है। फिर अगर हम Paleolithic ह्यूमन लाइफ की बात करें, उसमें क्या उनके फूड की बात करें, तो अब जैसे कि हमने पढ़ा ही है कि जो उनका लाइफस्टाइल था वो कैसा था, हंटिंग और गैदरर्स थे, वो क्या था, शिकार करते थे और अपना खाना क्या था, फ्रूट्स की फॉर्म में इकट्ठा करते थे, जहाँ से उन्हें जो मिल गया खाने लायक वो क्या करते थे, उसे खा लेते थे। तो जो Paleolithic पीपल थे वो क्या थे, प्रिमिटिव थे और जो मतलब हंटिंग और नेचर से ही करते थे, जो भी उन्हें मिल जाता था। तो इसमें उनका फूड क्या क्या होता था, वो बेसिकली था मीट, यानी कि जानवरों को मार के जो उनको मीट मिलता था उसको खा लेते थे, फ्रूट्स और अलग अलग जो प्लांट्स होते हैं उनके रूट्स। और वो कोई भी मतलब एग्रीकल्चर नहीं करते थे, ना तो वो कोई भी सब्जियां उगाते थे और ना ही कोई वो मतलब फसल वगैरह उगाते थे। उनका भी जो खाना था वो भी क्या था, पका हुआ नहीं था, और जो कपड़े थे वो भी सिले हुए नहीं पहनते थे। तो ये क्या है, उनके कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में बता रखा है। उनके कोई भी घर नहीं थे और जो कपड़े किस तरीके से इस्तेमाल करते थे, जो भी जानवर उन्होंने मारा और तो उसका मीट तो खा लिया, फिर जो उनकी स्किन बची या ऊपर की जो भी फर बची उसको क्या करते थे, अपनी बॉडी पे रैप करके या सर्दियों से खुद को प्रोटेक्ट करते थे। फिर क्या था, वो किसी चीज़ से फैमिलियर नहीं थे, मतलब फायर और जो ये जो डिस्कवरीज थी जो मॉडर्न टाइम में हुई है या फिर जो न्यूली नियोलिथिक टाइम पे हुई थी, उनसे वो क्या थे, फैमिलियर नहीं थे, उनके बारे में इतना पता नहीं था। वो क्या था, सिर्फ कच्चा मांस खाते थे। और अगर हम बात करें तो उन्होंने फायर डिस्कवर की थी, कब की थी, 2000 बीसी से लेके वन टू लाख बीसी से लेके वन लाख बीसी के बीच में उन्होंने फायर डिस्कवर की थी। मतलब ये क्या था, बहुत ही बाद में उन्होंने फायर डिस्कवर की थी, जो लास्ट सा पीरियड था। और वो भी क्या था, मतलब एक एक्सीडेंटल, आपने पढ़ा होगा ना, बहुत जगह पे देखा भी होगा कि भाई जो एक इंसान था वो क्या कर रहा था, दो पत्थरों से कुछ काटने की कोशिश कर रहा था, तो क्या हुआ, चिंगारी छूटी होगी और उससे क्या था, एकदम मतलब फायर लग गई कहीं पे, तो उससे क्या था, फायर का आविष्कार जो है वो इस तरीके से हुआ था। और उन्हें क्या था, कंट्रोल यूज़ फायर का करना नहीं आता था कि भाई किस तरीके से हम फायर को कंट्रोल कर सकते हैं। अब आग तो होती है ना कि एक जगह पे जंगल में लग गई तो पूरे जंगल में फैल जाती है, तो क्या होता है, कंट्रोल यूज़ होता है कि भाई हम उसको क्या है एक जगह पे जला ले तो वो दूसरी जगह पे ना फैले, तो उसको इतना इस्तेमाल करना इनको नहीं आता था। फिर ये जो
तो जो फायर की डिस्कवरी हुई थी उससे उन्होंने क्या सीखा कि जो दो क्वाड्राइज जो क्वाड्राइज क्वार्ट्जाइट के जो पत्थर होते हैं उनको क्या किया जाता है, आपस में रगड़ा जाता है, जिसके कारण क्या होगी, चिंगारियाँ उठेंगी। और जब ड्राई लीव्स को या फिर जो सूखी टहनियाँ होती हैं हम उनके पास उनको लेके आएँगे तो क्या होगा, आग पकड़ लेंगी वो। तो इस तरीके से उन्होंने क्या सीखा, आग जलाना सीखा। तो इसके बाद में उन्होंने और क्या किया, इससे मतलब आग से वो क्या करने लगे, अपना जो खाना था वो पकाने लगे, जो भी फ्लैश था एनिमल्स का, मीट था, उन्हें वो क्या करने लग गए, पका के खाने लग गए। प्लस वो क्या करते, आग को जला लेते रात को, जिसके कारण जो एनिमल्स थे वो भी क्या थे, अपने उनके पास नहीं आते थे। तो खुद को प्रोटेक्ट करने के लिए भी उन्होंने क्या किया, इसका इस्तेमाल किया। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो कवरिंग द बॉडी, कि भाई जो उनकी क्लॉथ्स कैसे थे, तो प्रिमिटिव थे। अब जैसे कि बात है कि भाई इतने क्लोथ्स तो उस टाइम पे वैसे थे नहीं ना कि भाई कपड़ा जो कॉटन वगैरह के हों और बाकी सब, तो खुद को गर्म रखने के लिए सर्दियों के सीज़न में वो क्या करते थे, जिन भी एनिमल्स का शिकार करते थे उनकी जो स्किन थी, फर थी, उनको क्या करते थे, अपने शरीर पे रैप कर लेते थे। और क्या इस्तेमाल करते थे, बार्क, यानी कि जो कुछ पेड़ों के पत्ते, जो बड़े पेड़ों के पत्ते हो गए या फिर किसी पेड़ों की छाल हो गई, उनका इस्तेमाल करते थे। फिर ड्वेलिंग्स की बात करें कि भाई उनके घर कैसे होते थे, तो मोस्टली अगर हम बात करें जो Paleolithic पीपल थे उनके क्या थे, घर नहीं होते थे, यानी कि शेल्टर वो एक जगह पे नहीं रहते थे। और कभी-कभी अगर उनको ठंड में या फिर अगर हम बात करें रेनी सीजन में उनको शेल्टर की ज़रूरत पड़ती थी तो वो क्या थे, गुफाओं में रहते थे या फिर क्या थे, फॉरेस्ट में, या फिर जो बड़े-बड़े पेड़ हो गए उनके नीचे छाया लेके रहते थे। और मोस्ट कॉमन एग्जाम्पल, यानी कि जो मोस्ट एग्जाम्पल बहुत बार दिया जाता है तो वो भीमबेटका की गुफाओं का है, जहाँ से हमें क्या है बहुत सारे रिमेन्स या फिर एविडेंसेस मिले हैं कि भाई यहाँ पे क्या थे, Paleolithic पीपल रहते थे, क्योंकि वहाँ पे उन्होंने क्या बना रखी है, पेंटिंग्स भी बना रखी है। तो इससे हमें क्या मिलते थे, एविडेंसेस हमें मिलते हैं। फिर फूड कंज्यूमर्स की बात करें
फ़ूड कंज्यूमर यानी कि अगर हम खाने की बात करें तो उनका जो खाना था, वो बेसिकली क्या खाते थे? शिकार करते थे दूसरे जानवरों का और फ़ूड इकट्ठा करते थे। कोई भी फ्रूट्स हो गया, कोई भी रूट्स हो गए, जंगल में उन्हें जो भी मिलता, वो क्या थे, उसको खा लेते थे। और उन्हें मोस्टली मतलब जो काम होते थे वो नहीं आते थे, जैसे कि ना तो उन्हें एग्रीकल्चर आता था, ना उन्हें एनिमल हस्बेंड्री आता था, ना कोई भी पोट वगैरह बनाने उनको नहीं आते थे। फिर अगर हम बात करें नेक्स्ट पॉइंट है डिस्पोजल ऑफ डेड पर्सन, यानी कि जो डेड पर्सन थे उनको क्या करते हैं, जैसे कि अब तो होता है ना कि मतलब फ्यूनरल वगैरह करते हैं, जो अलग अलग धर्म में अलग अलग होता है। जैसे कि मुस्लिम्स में क्या होता है, जो डेड बॉडी हो तो उस जो डेड पर्सन होता है उसको दफनाया जाता है। हिंदुओं में क्या किया जाता है, जो भी बॉडी होती है उसको जलाया जाता है। लेकिन अगर हम Paleolithic टाइम की बात करें तो उस टाइम पे इतने कोई भी फ्यूनरल राइट्स नहीं होते थे, ना कोई भी ऐसी सेरेमनी परफॉर्म की जाती थी और ना ही कोई अलग स्पेशल चीज़। उस टाइम पे क्या होता था, जो डेड पर्सन था उसको खुले में छोड़ दिया जाता था, जिसकी भी जहाँ पे डेथ हो गई उसको ऐसे ही मतलब ओपन स्पेस में लेफ्ट कर दिया जाता था, जिससे जो अलग जानवर या फिर कोई बर्ड्स आते थे वो उसको क्या करते थे, खा लेते थे। फिर नेक्स्ट है Paleolithic इम्प्लीमेंट्स, कि भाई उनके जो इम्प्लीमेंट्स कैसे थे, यानी कि जो उनके हथियार थे वो किस तरीके के थे, किस चीज़ के बने हुए थे और कैसे थे। तो इसको बेसिकली उन्होंने जो ज्योग्राफर्स हैं या जो हिस्टोरियंस हैं उन्होंने तीन कैटेगरी में डिवाइड किया है Paleolithic एज को भी, जो कि है अर्लियर, मिडल और अपर। तो इसके अंदर जो इम्प्लीमेंट्स हैं वो आप देख सकते हैं, टाइम पीरियड भी डिवाइड किया हुआ है। और बेसिकली है चॉपर जो कि काटने के लिए होता था, हैंड एक्स कुल्हाड़ी, क्लीवर है कुछ खोदने वगैरह के लिए। फिर मिडिल मिडल की बात करें तो वो किस चीज़ के बने हुए थे, थे फ्लेक्स के बने हुए होते थे। और अगर हम लेटर पीरियड में बात करें तो वो फ्लेक और ब्लेड के बने हुए थे, थे यानी कि काफ़ी पैने और नोकीले होते थे। फिर इसमें जो बताया गया है वो अर्लियर Paleolithic इम्प्लीमेंट्स के बारे में बताया गया है कि जो पत्थर थे वो किस चीज़ के बने थे, क्वार्ट्जाइट के बने थे, जो कि एक टाइप का पत्थर ही है। और क्या था, और अदर स्टोन्स भी इस्तेमाल किए जाते थे इम्प्लीमेंट्स बनाने के लिए। अब जैसे कि अगर हम पत्थरों की भी बात करें तो वो भी तो अलग अलग मटेरियल के होते हैं ना, कुछ सेडिमेंट्री रॉक्स होते हैं, कुछ मेटामॉर्फिक रॉक्स होते हैं। और अगर हम रॉक्स की भी बात करें तो कुछ मार्बल पत्थर होते हैं, कुछ बेसाल्ट के बने हुए होते हैं, अलग अलग होते हैं मतलब कि। तो उसमें क्या था, जो Paleolithic पीपल थे वो किस चीज़ का बनाते थे, क्वार्ट्जाइट का बनाते थे। और जो उनका बेसिकली जो मेन इम्प्लीमेंट्स थे उनके, एक तो चॉपर था और क्या था, यानी कि काटने के लिए, जिसको चॉपर चॉपिंग पेबल कल्चर, यानी कि पेबल्स को काट काट के क्या बनाया जाता था, इम्प्लीमेंट्स बनाए जाते थे, जिसको बोलते हैं सोहन कल्चर। और एक था हैंड एक्स कल्चर, यानी कि मद्रास साइड में ये मद्रासियन कल्चर भी बोला जाता है, क्योंकि उस हैंड एक्स क्या होती है, कुल्हाड़ी एक टाइप से दराती टाइप में, तो वो बनाई जाती थी। फिर नेक्स्ट जो चोपन चॉपर चॉपिंग कल्चर के बारे में बताया गया है कि इसमें क्या है, ये सोहन रिवर वैली के जो मतलब ये जो इम्प्लीमेंट्स थे ना, ये कहाँ से प्राप्त हुए हैं, ये पाकिस्तान से प्राप्त हुए हैं, जो कि फ़िलहाल मतलब जो पर्टिकुलर प्लेस था वो कहाँ पे था, सोहन रिवर वैली के पास में, पंजाब के पास से ये जो इम्प्लीमेंट्स मिले थे, तो इसलिए इसको क्या कहा गया, सोहन कल्चर कहा गया। फिर अलग अलग बताया है कि भाई जो पेबल है वो कैसा होता है, चॉपर कैसा जो था, चॉपिंग क्या था। तो इसमें क्या था, ये अलग अलग पत्थरों के बने हुए इम्प्लीमेंट्स थे। तो इनको मैं आपको पिक्चर की हेल्प से दिखा भी देती हूँ कि जो तीनों इम्प्लीमेंट्स थे अलग अलग एजेस के वो कैसे थे। ये देखिए, जैसे कि आप देख सकते हैं, ये है Paleolithic एज के स्टोन टूल्स, जिसमें जो मोस्ट कॉमनली सबसे ज़्यादा यूज़ होते थे, जो हमने पढ़ा था, कौन से, हैंड एक्स, चॉपर और कौन से थे, फ्लेक्स के बने हुए। तो ये आप देख सकते हैं इस तरीके के Paleolithic एज के स्टोन टूल्स। फिर नेक्स्ट अगर हम बात करें तो वो है मीजोलिथिक टूल्स, यानी कि जो मीजोलिथिक एज में सबसे ज़्यादा कौन से यूज़ होते थे। तो आप देख सकते हैं कि कितना चेंज आया है। एक तो जो पत्थर हैं वो क्या है, उनको चॉप करके छोटे साइज़ का भी बनाया गया है, प्लस में वो क्या है थोड़े से नोकीले भी हैं, जिनसे क्या था मदद मिल जाती थी उन लोगों को शिकार करने में, और जो कि बहुत इजी तरीके से वो शिकार कर सकते थे। फिर नेक्स्ट अगर हम बात करें तो वो है नियोलिथिक एज के टूल्स। तो आप देख सकते हैं कि ये वाले जो टूल्स हैं ये तो कितने मतलब बहुत ज़्यादा शार्प हैं, प्लस में क्या है इनको क्या गया है, पॉलिश भी किया गया है और इनको शेप्स भी दी गई है। आप ये जो फ्लैट एरोहेड है, ये जो तीर की तरह का, ये आप देख सकते हैं, और ये जो नीचे वाला है, ये जो पत्थर में दिखाया गया है ब्राउन ब्राउन कलर का, तो ये क्या है, ये तो पॉलिश भी कर रखा है। तो आप देख सकते हैं कि जो मतलब एज के साथ साथ जो टूल्स हैं उनमें क्या है कितना ज़्यादा फ़र्क आ गया था। फिर ये जो सारी चीज़ें एक्सप्लेन की गई है, ये पत्थरों के उन जो टूल्स थे उन्हीं के बारे में एक्सप्लेन की गई है कि भाई कौन सा जो टूल था वो कैसे बनाया गया था, चॉपर कैसे बनाया गया था, हैंड एक्स कैसे बनाई जाती थी, क्लीवर कैसे था, स्क्रैपर कैसे था, जो कि क्या था, कुछ तो बोन्स से बनाए जाते थे एनिमल्स की, कुछ क्या थे ट्रीज़ की जो ब्रांचेस थी उनसे बनाए जाते थे।
और कुछ क्या था, पत्थरों से बनाए जाते थे। तो ये आप पढ़ सकते हैं, जो कि बिल्कुल भी मतलब इतने खास इंपॉर्टेंट तो नहीं है, आप क्या है इनके सिर्फ नाम याद कर सकते हैं। तो नेक्स्ट अगर हम बात करें कुछ Paleolithic साइट्स की जो हमें कहाँ कहाँ से मिली हैं, मतलब कहाँ कहाँ से हमें एविडेंसेस मिले हैं कि मतलब यहाँ पे क्या रहते थे भाई Paleolithic पीपल रहे होंगे। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट तो जब हमने अभी ऊपर भी पढ़ा था सोहन रिवर वैली, यानी कि सोहन क्या है बेसिकली, वैसे तो एक नदी है जो कि आज के पंजाब पाकिस्तान में पड़ती है, तो वहाँ से भी हम क्या है बहुत सारे एविडेंसेस मिले हैं कि भाई यहाँ पे क्या है Paleolithic पीपल रहे होंगे, हमें उनके क्या है एविडेंसेस मिले हैं। तो सबसे पहले है पंजाब पाकिस्तान में, और जो रीजन है वो आप देख सकते हैं सोहन रिवर वैली के पास में है, पिंडी घेब है, अड़ियाल है, और भी रीवत है, कसल कलान है, बलबल है, गरियाल है, ये सब आप देख सकते हैं। फिर कश्मीर में अगर हम बात करें तो वो है पहलगाम में, देखिए लीडर रिवर वैली के पास में। फिर है हिमाचल प्रदेश में भी हमें कुछ साइट्स मिली हैं, सिरसा रिवर वैली हो गई, व्यास वेनगंगा रिवर वैली हो गई, ये सब कुछ। फिर राजस्थान में अगर हम बात करें तो चंबल रिवर वैली के पास में हमें कुछ मिली हैं। देखिए अब आप इन सब चीज़ों में क्या एक मेन कॉमन चीज़ देख पा रहे होंगे, वो क्या है कि जो मोस्टली जो पीपल थे, Paleolithic पीपल थे, वो कहाँ पे रहते थे, वो नदियों के पास में रहते थे, यानी कि रिवर्स के पास में रहते थे। क्यों? ताकि उन्हें क्या है ईजिली वाटर अवेलेबल हो जाए। तो इसीलिए आप देख भी सकते हैं कि सभी में क्या लगा हुआ है, रिवर वैली, यानी कि वो नदी की घाटियों में यानी कि रिवर्स के पास में रहते थे। फिर कुछ हमें साइट्स मिली हैं, वो गुजरात से मिली है, साबरमती रिवर वैली के पास में, जो कि कुछ इस प्रकार है, पडमाली है, बीरपुर है, हडोल है, और हिराना रिवर वैली के पास से भी हमें एक दो साइट्स मिली हैं। फिर जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट साइट है वो है मध्य प्रदेश की, जो अभी हमने पढ़ी भी थी, नर्मदा रिवर वैली में होशंगाबाद डिस्ट्रिक्ट हथनोरा से हमें मिली है, जहाँ पे क्या मिला था हमें, एक वुमेन का स्कल मिला था, और जो किसने ढूंढा था, अरुण सोनकिया ने ढूंढा था, और उसने क्या क्लेम किया था कि भाई ये जो वुमेन स्कल है ना, ये किसका है, होमो इरेक्टस का है। तो ये आप एक दो साइट्स याद कर सकते हैं, आ सकती है, लेकिन इतना डीप में नहीं आती। क्या आता है क्वेश्चन कि भाई इनमें से आप पता करके बताइए कि कहाँ से हमें एविडेंसेस मिले हैं। तो इसमें जो मेस मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो एक तो नर्मदा रिवर वैली का हो गया, और एक कौन सा हो गया, सोहन वैली का, पाकिस्तान में जो आज पड़ता है। फिर है उत्तर प्रदेश का बेलन रिवर वैली। बिहार की अगर हम बात करें तो वो है मुंगेर डिस्ट्रिक्ट में, जो कि राजगृह के पास में है। झारखंड में भी हमें एक दो मिले हैं, जो कि है हजारीबाग में, संथाल, सिंहभूम डिस्ट्रिक्ट की अगर हम बात करें तो वहाँ पे भी हैं। फिर वेस्ट बंगाल में बनकुरा जगह पे है और बीरभूम, ये सब डिस्ट्रिक्ट्स में है। ओडिशा में बात करें तो वो है बुहर वलंग वैली के आसपास है, जो कि कलियाना के पास पड़ती है मयूरभंज डिस्ट्रिक्ट में। फिर महाराष्ट्र की बात करें तो परवार रिवर वैली के पास में है, गोदावरी रिवर वैली के पास में भी है एक दो। आंध्र प्रदेश में भी कुछ इंपॉर्टेंट साइट्स हैं, जैसे कि कुरनूल डिस्ट्रिक्ट में है, चित्तूर में है और नागार्जुनकोंडा में भी है, कुड़प्पा, नेल्लोर, ये सब आप देख सकते हैं। फिर कर्नाटका की बात करें तो घाट प्रभा हो गया, माल प्रभा रिवर वैली जो है वहाँ पे भी क्या है एक दो साइट्स मिली हैं जहाँ पे मतलब क्या है हमें एक दो एविडेंसेस मिले हुए होंगे। तमिलनाडु की बात करें तो ये पल्लवापुरम तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जहाँ पे सबसे पहले रॉबर्ट ब्रूस फुट ने क्या ढूंढा था, एक हैंड एक्स ढूंढी थी जो कि Paleolithic Paleolithic इम्प्लीमेंट्स में से एक बताई गई थी। नेक्स्ट है मिडल Paleolithic इम्प्लीमेंट्स। देखिए इसमें क्या था, सबसे मोस्ट चीफ इम्पोर्टेंट था कि भाई ये जित ये जो पत्थर थे ना, इनमें मतलब जो भी स्टोन्स थे, जो भी टूल्स थे, इसमें सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट था फ्लेक। जो फ्लेक किस चीज़ का बना था उसमें आते थे स्क्रैपर हो गया, जैसे कि कुछ भी खुरचने का, खोदने का, बोरर हो गया, ब्यूरिन हो गया। तो ये सब जो इम्प्लीमेंट्स हमें कब किस टाइम मिले थे, ये मोस्टली हमें मिले थे मिडल Paleolithic टाइम पे। तो इसीलिए इसको क्या कहा जाता है, फ्लेक कल्चर भी कहा जाता है। और इन इम्प्लीमेंट्स को बनाने के लिए एक बहुत ही अच्छी क्वालिटी का क्वार्ट्जाइट स्टोन इस्तेमाल किया गया था और कुछ प्रीशियस स्टोन्स इस्तेमाल किए गए थे, जैसे कि चर्ट हो गया, जेस्पर हो गया, फ्लिंट हो गया। फिर कुछ साइट्स बताई गई हैं जो कि हैं अफ़गानिस्तान में अगर हम बात करें तो वो है संगहाओ केव में है, पंजाब में फिर वही सोहन रिवर वैली हो गया, इंडस रिवर वैली हो गया, वहाँ से भी हमें कुछ इम्प्लीमेंट्स मिले हैं। जम्मू कश्मीर में लिडार रिवर वैली, ये मोस्टली बेसिकली वही सेम है जो अभी हमने पढ़े थे। गुजरात में बहुत सारी साइट्स मिली हैं, जैसे कि सौराष्ट्र पे मिली हैं हमें और कच्छ में भी हमें मिली हैं। मध्य प्रदेश में अगर हम बात करें तो देखिए आप देख सकते हैं भीमबेटका की जो गुफाएँ हैं वहाँ पे क्या है, हमें हर एज की साइट मिलती है। अगर आपको क्वेश्चन में आ जाए ना कि भाई Paleolithic साइट मोस्ट इंपॉर्टेंट कौन सी है, तो आप भीमबेटका आंख मीच के टिक कर सकते हैं, क्योंकि भीमबेटका से हमें क्या मिला है, Paleolithic इम्प्लीमेंट्स भी मिले हैं और क्या है मीजोलिथिक साइट भी है वो, और एक नियोलिथिक भी है। यानी कि वहाँ पे क्या है, हमें बहुत सारे एविडेंसेस है, पेंटिंग्स है, मिलती हैं अलग अलग एजेस की। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो है उत्तर प्रदेश की कुछ साइट्स दी गई हैं और झारखंड की भी है, जैसे कि सिंहभूम डिस्ट्रिक्ट में है, पलामू डिस्ट्रिक्ट में है, वेस्ट बंगाल में भी है। तो देखिए ये तो आपको याद करनी ही पड़ेगी कि कौन सी कहाँ पे है। वैसे आप कुछ मेन मेन इंपॉर्टेंट याद कर सकते हैं, सारी याद करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आपको क्या है थोड़ा सा आइडिया होना चाहिए कि भाई हमें कौन कौन से स्टेट से क्या है कौन सी साइट मिली है। बाकी मोस्टली तो थोड़ा बहुत इनमें चेंज हो गया, वरना क्या है सारी की सारी सेम है। फिर लेटर Paleolithic इम्प्लीमेंट की बात करें तो इसमें क्या था, फ्लेक भी था और ब्लेड भी था, यानी कि जो चीज़ थी वो क्या थी, बहुत ज़्यादा शार्प बना दी गई थी थोड़ी थोड़ी, और इसीलिए इसको क्या कहा गया, फ्लेक ब्लेड कल्चर कहा गया। और स्टोन कौन सा इस्तेमाल होता था, चर्ट हो गया, जेस्पर हो गया, फ्लिंट हो गया, ये क्या है स्टोन्स के टाइप हैं। और इनके अलावा क्या है, जो अलग-अलग एनिमल्स थे उनकी बोन्स यानी कि हड्डियाँ भी इस्तेमाल की जाती थी और उनके सींग भी इस्तेमाल किए जाते थे। और मोस्टली जो थे ना स्टोन्स थे या जो जो टूल्स थे वो क्या था, लंबी हड्डियों से और जो एनिमल्स के जो सींग थे ना उनसे बनाए जाते थे। तो इनके क्या है, हमें बहुत सारे साइट्स भी मिली हैं, यानी बहुत सारे इम्प्लीमेंट्स भी हमें अलग-अलग साइट से मिले हैं, जो कि कहाँ से हैं, हमें आंध्र प्रदेश से मिले हैं। फिर इसमें कुछ साइट्स बताई गई हैं कि जो अफ़गानिस्तान में हमें एक अपर Paleolithic साइट मिली है, कहाँ से, संघाओ केव से। पंजाब में हमें इंडस रिवर वैली के पास से मिले हैं कुछ एविडेंसेस। राजस्थान में हमें अजमेर डिस्ट्रिक्ट से मिले हैं। गुजरात की हमें अगर बात करें तो देखिए इसमें चेंज है, पिछले हमें कहाँ मिले थे, सौराष्ट्र और कच्छ में मिले थे, लेकिन इस बार एविडेंसेस हमें मिले हैं विसाड़ी से। मध्य प्रदेश में क्या है, इसमें भी वही सेम भीमबेटका और क्या है, बाबुरी हो गया, रामपुर हो गया। तो उत्तर प्रदेश में बेलन रिवर वैली के पास से हमें मिले हैं। झारखंड में फिर वही सेम है, सिंहभूम डिस्ट्रिक्ट से। महाराष्ट्र की बात करें तो इसमें जलगांव डिस्ट्रिक्ट है और इसमें क्या मिला है, कुछ बीड्स मिले हैं और एगशेल्स मिली हैं हमें, किसकी, ऑस्ट्रिच की। फिर अगर हम आंध्र प्रदेश की बात करें तो इसमें है रेनीघोंटा हो गया, बेमुला हो गया, यानी कि ये क्या है, साइट्स के नाम दिए गए हैं, कहाँ से हमें क्या मिला है। और अगर हम बात करें किसकी, कुरनूल की बात करें हमें, जो कि वहाँ से हमें क्या है, ये केव शेल्टर है, यहाँ हमें सबसे ज़्यादा क्या मिले हैं, हड्डियों के और सींगों के इम्प्लीमेंट्स मिले हैं बहुत ज़्यादा। तो ये आप याद रख सकते हैं, जो कि ये क्या है, बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट साइट है। फिर कर्नाटका में हम बात करें तो जो कि गुलबर्गा डिस्ट्रिक्ट में है, यहाँ पे ये क्या है, शोरपुर दोआब में है, यानी कि दोआब क्या होता है, दो रिवर्स के बीच में जो रीजन होता है उसको दोआब बोलते हैं। तो जो कर्नाटका में जो साइट मिली है वो कहाँ से मिली है, गुलबर्गा डिस्ट्रिक्ट के बारे में मिली है, गुलबर्गा डिस्ट्रिक्ट में मिली है।
फिर नेक्स्ट लेक्चर में हम पढ़ेंगे मीजोलिथिक एज के बारे में। तो आई होप हम आपको हमारा आज का लेक्चर पसंद आया होगा। अगर आपको पसंद आया हो तो do like, share and subscribe. And अगर कोई गलती हुई हो तो उसके लिए सॉरी, क्योंकि जो साइट्स हैं ना उनके क्या है अलग अलग नेम हैं, जो और जो नेम है वो शायद मैं कुछ एक आधा गलत प्रोनाउंस कर जाऊँ। बाकी अगर कोई गलती हो तो आप बता सकते हैं, you can comment. Thank you and have a nice day.